आज का बोध सूत्र है, चिंतन जगा लेना। एक व्यक्ति जब समुद्र पार करने के लिए नाव पर सवार होता है तो इधर-उधर किनारे पर खड़े कुछ लोग भी उसके साथ नाव में बैठ जाते हैं। उस नौका विहार में वह व्यक्ति अन्य व्यक्तियों से चर्चा वार्ता करता है, हँसी मजाक करता है और आमोद प्रमोद के क्षणों में सहयोग की लेन देन खूब बढ़ा लेता है। इस तरह जान पहचान बढ़ती है और एक दूसरे का पता ठिकाना पूछकर संबंध घनिष्ठ हो जाते हैं। इस यात्रा के दौरान कुछ लोगों से दोस्ती हो जाती है तो कुछ लोगों से शत्रुता। देखते ही देखते नौका दूसरे किनारे लग जाती है और सभी यात्री अपनी अपनी राह चल पड़ते हैं। बस यही है मनुष्य की जिंदगी। यहाँ सब कुछ नदी नाव संयोग है। नाव में बैठना जन्म है और नाव से उतरना मृत्यु है। मृत्यु कब, कहाँ और कैसे होगी ये कोई नहीं जानता। कोई बीमारी से भी मर सकता है तो कोई आग में कूदकर या जहर खाकर भी मर सकता है। कभी-कभी प्राकृतिक आपदाओं से या एक्सीडेंट से भी लोगों की जीवन लीला समाप्त हो जाती है। याद रहे, इस दुनिया में ऐसा कोई वकील नहीं जो सुप्रीम कोर्ट से मौत के समक्ष स्टे ऑर्डर ला सके। ऐसा कोई फैमिली डॉक्टर नहीं जो मौत के पंजे से किसी को मुक्त कर सके। पैसा, प्रतिष्ठा एवं परिवार की मजबूत दीवारें भी मौत को नहीं रोक सकती। अतः दम निकलने से पहले मौत को सुधारने में जीवन का पूरा दम लगा देना। चिता जलने से पहले अपना अनमोल चिंतन जगा लेना। दरअसल ऐसा होता है, स्वस्थ शरीर वाला व्यक्ति अपनी मौत के बारे में विचार करने के लिए तैयार नहीं होता, किंतु वह संकट या रोग से ग्रस्त हो जाए तो मौत के अस्तित्व का कुछ हद तक एहसास करने लगता है। वह भूल जाता है जन्म हुआ उसी समय से मृत्यु की ओर हमारी यात्रा का आरंभ हो जाता है। जैसे सूर्योदय के समय से ही सूर्यास्त की तैयारियां हो जाती हैं। जन्म के आंचल में मृत्यु छिपी हुई है, अतः जो जन्मदिन है वही मृत्यु दिन है। हर आती हुई सांस जाती हुई सांस से जुड़ी हुई है। तभी तो कहा जाता है, जन्म लेते ही समय की कुदाली कब्र खोदना प्रारंभ कर देती है। इसलिए जीवन एक अजीब कहानी है। बिना जन्म के जीवन कहानी का आरंभ नहीं होता और मृत्यु की कगार पर इसका अंत निश्चित रूप से होता है। अतः इस कहानी का एक छोर जन्म है तो दूसरा छोर मृत्यु है।
जन्म के संग मौत युगल रूप से संबद्ध है, तभी हम सोचने को विवश होते हैं। प्रश्न होगा, मृत्यु क्या है? यह कहाँ से आती है? ये आती ही क्यों है? वह हमें कहाँ ले जाएगी? वहाँ क्या होगा? इन सभी सवालों के जवाब हमारे चिंतन को चुनौती देते हैं और हमारे जिंदा दिली की परीक्षा लेते हैं। अगर इस दुनिया में मौत का पहिया नहीं घूमता तो अहंकार को टूटने का अवसर नहीं मिल पाता। इसलिए कहा भी है, जब तक मौत नज़र नहीं आती तब तक जिंदगी राह पर नहीं आती। प्रश्न हो सकता है, जीवन और मृत्यु में कौन श्रेष्ठ है? हालांकि दोनों ही अनिवार्य है और परस्पर आश्रित है। दोनों का अपना अपना दर्शन एवं अपना अपना महत्व भी है। समझपूर्वक जो स्वीकार किया जाता है वही सर्वश्रेष्ठ बन जाता है। दृष्टि बदल जाए तो सृष्टि भी संपूर्ण जीवन की बदल ही जाती है। ऋषि मुनियों ने जीवन और मृत्यु को कला बताया है, जीवन कला और मृत्यु कला। यदि हम जीवन को श्रेष्ठ कहते हैं तो मृत्यु को क्या कहे, और मृत्यु को श्रेष्ठ कहते हैं तो जीवन के प्रति न्याय नहीं कर पाएंगे। अतः ज्ञानियों ने इस प्रश्न का समुचित समाधान दिया है। जीवन अध्ययन काल है तो मृत्यु परीक्षा की घड़ी है। बिना अध्ययन के परीक्षा में सफल नहीं हुआ जा सकता और बिना परीक्षा दिए अध्ययन की परख कैसे हो सकेगी। अतः दोनों का समान महत्व है। फिर भी परीक्षा काल को अपेक्षाकृत अधिक श्रेष्ठ माना जा सकता है, क्योंकि परीक्षा के समय की थोड़ी सी भूल भी अध्ययन काल के संपूर्ण परिश्रम को व्यर्थ कर देती है। अतः मृत्यु के लिए जीवन भर साधना करनी होगी, जीने की कला सीखनी है। उनका ही जीवन सार्थक है जो अपने बहुमूल्य समय को सत प्रवृत्तियों में लगाते हैं। अफसोस है, ममत्व के चक्रव्यूह में फंसने वाला इंसान सत्कर्म की बात क्यों भूल जाता है। जैसे एक व्यापारी संध्या के समय हिसाब लगाता है, लेखा जोखा करता है, तब वह समझ पाता है मैंने क्या पाया और क्या खोया। ऐसे ही मृत्यु भी जीवन के कार्यों की जांच करने वाली सुंदर सलौनी संध्या है। एक बार पेड़ पर दो बाज पक्षी बैठे हुए थे, जो अपना शिकार चोंच में दबाए हुए परस्पर आप बीती सुना रहे थे। एक की चोंच में सांप था और दूसरे की चोंच में चूहा।
बाज पक्षियों ने जब अपनी पकड़ ढीली की तो सांप ने चूहे की ओर देखा और चूहे ने सांप की ओर देखा। सांप चूहे को पाने के लिए जीभ लपलपाने लगा और चूहा सांप को देखकर अपने भयवश शिकारी बाज पक्षी के डैनों में छिपने का उपक्रम करने लगा। ये दृश्य देखकर दोनों बाज पक्षी विचारमग्न हो गए। एक बाज पक्षी अपनी चोंच में पकड़े हुए सांप की ओर संकेत करते हुए बोला, यह कैसा विचित्र प्राणी है, जीभ की लिप्सा के आगे इसे अपनी मौत को भी भुला बैठा है। तब दूसरे बाज ने चूहे की ओर देखते हुए कहा, यह भी कितना नासमझ है, इसे पता है अगले पल ही मेरी मौत निश्चित है, तब भी सांप से डरकर अपनी और अपने को बचाने के लिए मेरे ही डैनों में छिपने की कोशिश कर रहा है। उस पेड़ के नीचे बैठा हुआ एक मुसाफिर दोनों बाज पक्षियों का संवाद सुनकर चिंतन करने लगा, क्या हम मनुष्यों की भी दशा ऐसी विचित्र नहीं है? चूहे की भांति मनुष्य अंतिम क्षण तक जीने की आशा नहीं छोड़ता और सांप की तरह उसकी अदम्य लालसाएं जीवन के अंत तक जीवित रहती हैं। हकीकत यह है, लालसा अनंत है जो कभी तृप्त नहीं होती। तृप्त होना मन का स्वभाव नहीं है। जैसे आग की लकड़ियों को नहीं बुझाया जा सकता और सागर की सागर को नदियों से तृप्त नहीं किया जा सकता, ऐसे ही मन की कामनाओं को भी तृप्त नहीं किया जा सकता। जीने की इच्छा ही सब दुखों की जननी है। चाहे शरीर जीर्ण शीर्ण हो जाए, बाल सफ़ेद हो जाए, दांत टूट जाए, तब भी मनुष्य की जीने की इच्छा खत्म नहीं होती। रोकेगा कौन काल की जब आंधी आएगी, रोकेगा कौन काल की जब आंधी आएगी, ना सोना काम आएगा ना चांदी आएगी, ना सोना काम आएगा ना चांदी आएगी। तू राही है तू पंथी है तू तो मुसाफिर है, तू राही है तू पंथी है तू तो मुसाफिर है। अपने से ही अनजान जान तू भटका दर दर है। भगवन की वाणी तुझे सच्ची राह दिखाएगी। भगवन की वाणी तुझे सच्ची राह दिखाएगी। न सोना काम आएगा, न चांदी आएगी। न सोना काम आएगा, न चांदी आएगी। रोकेगा कौन काल की जब आंधी आएगी? रोकेगा कौन काल की जब आंधी आएगी? ना सोना काम आएगा, ना चांदी आएगी।